जैसे पेट्रोल डीजल की कीमतों का एक विशह हम सब के सामने हैं। देश वासियों पर पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमत का बोच कम करने के लिए केंदर सरकार ने एजसाइज जूटी में कमी की थी। पिछले नमेंबर मैने में कम की थी। केंदर सरकार ने राज्यों से भी आगरत किया था कि वो अपने यहां टैक्स कम करें और यह बेनिफिट नागरीकों को ट्रांसपर करें। इसके बाद कुछ राज्यों ने तो बारत सरकार की इस भावना के अनुरूप यहां टैक्स कम कर दिया। लेकिन कुछ राज्यों द्वारा अपने राज्यों के लोगों को इसका कोई लाप नहीं दिया गया। इस वज़े से पैट्रोल डीजल की कीमते इन राज्यों में अब भी दूसरों के मुकामले कहीं ज्यादा है। यह एक तरह से इन राज्यों के लोगों के साथ अन्याय तो है ही, साथ ही पडोसी राज्यों को भी नुक्सान पहुचाता है। स्वाभाविक है कि जो राज टैक्स में कटोटी करते हैं, उन्हें राज्यों की हानी होती है। जैसे अगर करनाटका ने टैक्स में कटोटी नहीं की होती, तो उसे इन छे महिनों में पांच हजार करोड रुप्य से ज्यादा का राज्यों मिलता। गुजरात ने भी टैक्स कम नहीं किया होता, तो उसे भी साड़े तीन चार हजार करोड रुप्य से ज्यादा का राज्यों मिलता। लेकिन ऐसे कुछ राज्यों ने अपने नागरीकों की भलाई के लिए अपने नागरीकों को तकलीव नहीं इसलिए अपने वेट में टैक्स में कमी की पॉजिटिव कदम उठाए। वही गुजरात और करनाटा के पडोसी राज्यों ने टैक्स में कमी न करके इन शे महिनों में साड़े तीन हजार करोड रुपिय से लेकर के पांच साड़े पांच हजार करोड रुपिय तक अतिरिक्त राज्यस्व कमा लिया। जैसा हम जानते हैं कि पिछले साल नवंबर महने में वैट कम करने की बात की थी सबको मैंने प्रार्थना की थी लेकिन कई राज्यों मैं यहां किसी के अलोचना नहीं कर रहा हूं मैं सिर्फ आपसे प्रार्थना कर रहा हूं आपके राज्य के नागरिकों की भलाई के stäि पेले कुछ राज्यों ने बात को माना कुछ राज्यों के नहीं माना अब कई राज्य जयसे महराष्ट्र, पश्चिममंगाल, तेलंगना, आंधर्प्रदेश, तमिल नाडु, केरला, जार्खन किसने किसी कारण से उनोंने इस बात को नहीं माना और उनके राज्य को नहीं जाओंगा कि इस दोरान इन राज्यों ने कितना रेवन्यू कमाया लेकिन अब आपसे मेरी प्राथना है कि देश हित में आप पिछले नमंबर में जो करना था छे महने डीले हो चुका है अब भी आप अपने राज के नागरिकों को वैट कम करके इसका मेनिफिट पहु झाल झाल